तो कहाँ से कराए तो तीन बच्चे तीनों ने कॉलेज छोड़ दी फीस की वजह से।
फीस की वजह से। क्या अभी क्या लगा भाई काफी लोग वीडियो देख रहे हैं बस क्या गुजारिश करोगा थे?
भाई ये है कि भाई सगला हमारी मदद मदद करो तो यो भाणजो खड़े हो जा, बस भगवान की दया। ये नंबर मेरा है साहब कि तिरानवे चौदह उनसठ तिरपन बारह, ठीक है, सहायता करो।
है जो बीच से मैं बात करूं कि पूरा तरीके से पिचक गया, एक बार मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, ये सिर पूरा का पूरा पिचक गया है और डॉक्टर्स ने बताया है यहाँ से हड्डी निकाल कर पेट के अंदर डाल दी है। ये देखो यहाँ पे वो हड्डी डली हुई है और डॉक्टर ने कहा कि आपके पास पैसे हो उस दिन आ जाना, ये हड्डी यहाँ से निकाल कर यहाँ डाल देंगे और आपका ये जो भाई है जो भी है ये परिवार का सदस्य ये मूवमेंट करने लग जाएगा और ज़िंदगी जीने लग जाएगा। अब ये लेकिन इनकी धर्मपत्नी और इनके परिवार वालों ने तो छोड़ दिया, लेकिन आज मुझे आप लोगों से एक उम्मीद है कि आप लोग इस परिवार का सहारा बनेंगे और सहारा बनकर इसकी ऐसी सहायता करेंगे कि ये, ये दोबारा इस अ, मैं बात करूँ तो इस जग को इस लोक को देख सके। और आप रो मत, हिम्मत रखो, हिम्मत रखो। देखो जाहिर सी बात है जिस प्रकार से कह रहे हैं, तीन इनके बच्चे थे और कोई इनका रिलेशन भी नहीं था। इनके
सब लोगों से निवेदन है, मैं बहन होने के नाते आपसे कह रही हूँ कि मेरे भाई की मदद करिए, अपना जीवन फिर से जी सके।
इनके पापा है, इन्होंने इनसे मुंह मोड़ लिया क्योंकि वो इलाज कराने में सक्षम नहीं थे। इनकी धर्मपत्नी थी, धर्मपत्नी ने इनको छोड़ दिया, वो भी थी परिवार में कि मेरा परिवार ठीक है, लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। दुखों का पहाड़ टूट के पड़ा तो ऐसा पड़ा कि आज सब कुछ उजड़ गया है, सब कुछ वीरान हो गया है।
मगर ये मेरी ये चिड़कली है या करे भाई।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बहुत करे है।
सेवा करा
बहुत ही सेवा करे मुझको।
Adarsh Bal Vidya Mandir senior secondary school, Adarsh Nagar, Ponk. Hindi English medium का को एजुकेशनल स्कूल जो पिछले 41 सालों से ग्रामीण क्षेत्र में दे रहा है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और सर्वश्रेष्ठ परीक्षा परिणाम। आदर्श स्कूल के साथ संवारें अपने बच्चे का भविष्य। एडमिशन के लिए आज ही संपर्क करें।
नमस्कार, मैं किशोर कुमार, Gramin Media पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त मैं बात करूं तो झुंझुनू विधानसभा के ग्राम पंचायत बिशनपुरा के जो राजस्व गांव है, बिशनपुरा का राजस्व गांव दोरादास, उस गांव में मैं मौजूद हूं और एक ऐसे परिवार के पास मैं आया हूं जिस परिवार की हालत से मैं आपको रूबरू करवाऊंगा। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। देखिए, जब जब मैंने आप लोगों से एक गुजारिश की है, अपील की है किसी भी परिवार की सहायता के लिए, तो बेखूबी आप लोगों ने इतनी सहायता की है कि वो परिवार आपको बारंबार दिल से धन्यवाद देते हैं और वो आपका कभी ज़िंदगी में एहसान नहीं भूल पाते हैं। तो वो एक दुखदाई घटना से आपको रूबरू करवा रहा हूँ कि आप भी आंसू नहीं रोक पाएंगे। आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये इनके मकान नहीं है जो भाई ये पीड़ित है, ये इनके ननिहाल, अ, जो इनके ननिहाल है वहाँ के घर है। देखिए कहानी कुछ ऐसी है, जब इंसान दुख में आता है तो अपने भी मुंह मोड़ लेते हैं और ऐसा ही माजरा कुछ होने को है कि एक भाई है, एक्सीडेंट हो गया, समस्याएं आ गई, पिताजी ने साथ छोड़ दिया, घर परिवार ने साथ छोड़ दिया, और तो और धर्मपत्नी ने भी साथ छोड़ दिया, जिन्होंने जन्म जन्म का साथ निभाने का वादा दिया था कि दुख और दर्द और परेशानी और सुख और हर चीज़ में हम कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, लेकिन उन्होंने भी इनका साथ छोड़ दिया। और वो साथ छोड़ने का कारण क्या था कि इनकी स्थिति को देख करके उन्होंने भी साथ छोड़ दिया। दोरादास में मैं आया हूँ, ये पूरा पीड़ित परिवार है। आज जो मैं बात करूँ तो आंखों में आंसू नहीं रुकते, क्योंकि जब परिवार में कोई एक व्यक्ति जो पीड़ित रहता है तो पूरा परिवार सुख से रह ही नहीं पाता है और चैन की नींद तो क्या, खाना भी सही से नहीं खा पाता है। ऐसी स्थिति है। दोरादास झुंझुनू से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और जो बात करूं बड़ा गांव, बड़ा गांव से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित ये बिशनपुरा ग्राम पंचायत का दोरादास राजस्व गांव है और यहाँ मैं आया हूँ। पूरा माजरा क्या है, अब वीडियो को अंत तक देखते रहेगा, बातचीत करते हैं। क्या नाम है जी थारो?
अशोक।
अशोक जी।
हाँ।
अच्छा, आप भाई साहब को क्या नाम है?
विजेंद्र।
विजेंद्र जी, क्या लागी थारा?
भाणजो।
भाणजा। आपका घर कड़े है जी?
शीतल।
शीतल।
हाँ।
पहली बात तो मेरे पहले किसी ने रखोगे, अरे थारकन क्या रह रही?
बड़े बेकार को नहीं हो साहब, बड़े बिना में लिया है मेरे को।
मैं बताऊं था देखो।
थारकन लिया है जी। जो बीच से मैं बात करूं कि पूरा तरीके से पिचक गया, एक बार मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, ये सिर पूरा का पूरा पिचक गया है और डॉक्टर्स ने बताया है यहाँ से हड्डी निकाल कर पेट के अंदर डाल दी है। ये देखो यहाँ पे वो हड्डी डली हुई है और डॉक्टर ने कहा कि आपके पास पैसे हो उस दिन आ जाना, ये हड्डी यहाँ से निकाल कर यहाँ डाल देंगे और आपका ये जो भाई है जो भी है ये परिवार का सदस्य ये मूवमेंट करने लग जाएगा और ज़िंदगी जीने लग जाएगा। अब ये सुन व्यवस्था में है, सुन अवस्था में है, ना किसी को जानते हैं ना किसी को पहचानते हैं। एक बार इस माता जी से बात करेंगे। माता जी राम राम, क्या नाम है थारो?
नहीं बोल जो।
मेरो दुर्गी नाम है।
दुर्गी। अकेला की थारा?
मेरो दो ही तो लगा है।
अच्छा, कठा का ही है?
शीतल का।
शीतल का।
हाँ।
तो ध्यान अठे कहीं रख रहे हो?
कह रख रहे हम कोई बेगार तो करी कोनी बात दूसरी ले आया
के के बात थी, के के बात के हो गया इनकी हालत आई?
ना इको तो क्यों कोनी वो तो काम कमा घणो ही देतो बेचारो वाने।
हम्म।
पर अब भाई वहाँ कहीं की हुई।
नहीं, के मामलो के घटना हुई जिस, जिस वाकये की हालत होगी बताओ?
हालत एक्सीडेंट हुआ।
कड़े हुए एक्सीडेंट?
ये भी जाओ कौन से गुड़गांव की भैया?
गुड़गांव।
गुड़गांव हाँ।
अच्छा अच्छा।
और मकान पर आओ हो और केवल कोई साइकिल और हो कौन हो सारी गाड़ी ना स्कूटी को गुड़गांव हाँ।
एक्सीडेंट होगा। अच्छा अच्छा।
और पाछो कोई बनिया ही हो को जब वो कोई कहियो बोले रे विजेंद्र पड़ियो जहाँ वो आके आके वो भर्ती करवा दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
डॉक्टर भाई हड्डी उड्डी काट के कर दी।
अच्छा, हड्डी सिर में काट पेट में कहीं डाल दी?
पेट में डाल दी।
कहीं डाली वह?
अब के भरू तो अपन तो।
अच्छा, के बोला डॉक्टर? तो आज कै साल से रख रहे हो माता जी हड्डी थे?
डॉक्टर अरे घणे ही तेरह वर्ष वाली हुई कि माँ बड़ी दो महीना को छोड़ के मरी।
अच्छा, माता जी भी खत्म हो गई थी इनकी बचपन में?
हाँ माता जी खत्म होगी जाने तो हाँ बचपन में ये दो महीना कोई हो।
अच्छा, फिर पिताजी?
पिताजी तो है।
तो वह भी इलाज कौन कराऊंगी?
क्यों कोई कराऊं।
और इनकी शादी भी की हुई है बता रहे?
शादी तो
छोड़ मतलब अब ई टाइम पर आकर सब सब छोड़ गया।
सब सब छोड़ मैं ही हाँ मारे
थारा भरोसा हो। भाई नानी का भरोसा यो भाई है भाई है।
नानी कर माम नानी कर मामा कर ये मेरी ये चिड़कली है या करे है भाई।
बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत करे है।
सेवा करा के।
बहुत ही सेवा करे मैं कोई सेवा कोई अभी को तेल लगावेगी पाउडर लगावेगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
पढ़ाई छोड़ रखी
अच्छा पढ़ाई भी छोड़ दी आपकी?
पढ़ाई छोड़ दी
भाई का इलाज के लिए?
ए दिन की माँ यहाँ ज़ोर से करे खाई ज़ोर से पक्का करे जो रो लगी मेरे भाई को यहाँ मना करे करे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ। और
मतलब आपकी सेवा के लिए पढ़ाई भी छोड़ दिया है।
पढ़ाई छोड़ दी। अरे
तो अभी अभी इलाज हो रही को नहीं क्या
क्या को ला दे तो पैसा वापरो तो लगा दिए लेकिन कठियाऊं लाओ पैसा थे बताओ।
अच्छा पैसा को नहीं।
हाँ तो कठियाऊं लाओ थे बताओ ले
अच्छा डॉक्टर के कि भाई पैसा लिया हो थे इलाज कर देंगे ये कह रहे
हाँ डॉक्टर तो यही खा है।
अभी इलाज कड़े करा रहे हो कड़े दिखा रहे हो
अब तो जब पर प्राइवेट सरकारी में ले जाना सरकारी में ले जाए तारा के करे।
बिल्कुल।
प्राइवेट में पैसा लगन जा कठियाऊं लाओ।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए पूरा माजरा हमने समझाने की कोशिश की है ये जो भाई है और मैं आपको मोटा मोटी बता देता हूँ कि गुड़गांव काम करता था और वहाँ से काम जो कंपनी है वहाँ से अपने घर जा रहा था वहाँ कहीं एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट होने के बाद इसकी हालत कुछ ऐसी हो जाती है और इनको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जाता है और वहाँ पे डॉक्टर इनकी यहाँ से जो हड्डी है वो निकाल कर इनके पेट में डाल देते हैं और परिवारजनों को कहा जाता है कि जब आपके पास पैसे की व्यवस्था हो तो आप आ जाना और ये हड्डी वापस डाल दी जाएगी।
सांस की लगा दी।
आज ये सांस की नलकी यहाँ पे लगी हुई है और ये खाना भी सर नाली से दीजिए।
खाना खाना इसी से जाता है 15 महीने हो गए।
पंद्रह महीने हो गए एक्सीडेंट हुए, आज से पंद्रह महीने पहले की कहानी है। एक परिवार में खुशी का आलम था। और देखिए बचपन में इस भाई की माँ इनको छोड़ के चली गई थी तब जब दो महीने के ये थे और उसके बाद इन्होंने अपने परिवार को पाला संभाला सब चीज़ें की। अब खुद की शादी भी की अपनी बहनों की इनकी बहन भी है उनकी भी शादी की।
हाँ।
मतलब दूसरे इनके पिताजी ने दूसरी शादी कर ली और उनकी जो संतानें थी उनकी भी शादी इन्होंने धूमधाम से की और खुद की शादी भी धूमधाम से की और उसके बाद सब कुछ ठीक था। खुश तो ऐसा पड़ा कि आज सब कुछ उजड़ गया है, सब कुछ वीरान हो गया इस परिवार का। मैं बात कहूँ ये भाई परिवार में बहुत टैलेंटेड था, पूरे परिवार को चलाने की मादा रखता था और वो गुड़गांव का जो ऐसा एक्सीडेंट माजरा इसके जीवन को ही मैं, मैं बात करूँ तो वीरान कर गया है। आज आंसू आते हैं मैं बात करूँ देखकर कि एक सही था ये भाई और पूरे परिवार को मैनेज कर रहा था, सबको साथ लेकर चल रहा था। ऐसे लोगों के साथ ही ईश्वर भगवान ऐसा क्यों करते हैं? ये भी एक मैं बात करूँ तो दुख की बात ही है, लेकिन कुदरत को जो मंजूर होता है वो होकर ही रहता है, हम कुछ नहीं कर सकते। इसके बाद इनके पापा है, इन्होंने इनसे मुंह मोड़ लिया क्योंकि वो इलाज कराने में सक्षम नहीं थे। इनकी धर्मपत्नी थी, धर्मपत्नी ने इनको छोड़ दिया, वो भी अपने पीर चली गई। अब इनका कोई सहारा नहीं है। ये बूढ़ी माँ जो इनकी नानी लगती है, एक नानी की तो <clears throat> आत्मा रोती रोती है। इन्होंने मतलब अपने स्तर पे यहाँ पे लेके आई। इनका भी मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं।
टूटा फूटा सा ये मकान और इनके पास भी बड़ी व्यवस्था नहीं है और आज हालात ऐसी है ना चल सकते हैं ना बोल सकते हैं और सब कुछ नाली से ही दिया जाता है। देखिए मैं बात करूं तो ये लिक्विड दे रहे हैं और जो कुछ दिया जाता है नाली से दिया जाता है। और बड़ी ही बात यह भी है कि इनके बच्चे हैं, कित- कितने बच्चे हैं सर आप?
तीन।
तीन बच्चे हैं और ये बच्ची एक,
दो
एक दो लड़के एक लड़की है।
दो लड़के और एक लड़की है। और जिस प्रकार से इस बूढ़ी माँ ने कहा है कि इस बच्ची ने भी अपनी पढ़ाई छोड़ दी है,
कॉलेज में एडमिशन करवाया था, छोड़ दी उसने।
कॉलेज में एडमिशन करवाया था, क्यों छोड़ दीजिए?
हाँ। इसके लिए
इसलिए कई की को नो थारो
भाई के लिए।
क्यों?
बोले आपसे नहीं हो रही सही, बोले मैं करूँगी।
मतलब इनका सगा भाई भी नहीं है, इनकी बुआ जी का लड़का है, इस बच्ची की बुआ जी का लड़का है, और उसके बाद भी उन्होंने पढ़ाई को
नहीं। हम्म? हाँ हाँ बुआ जी का लड़का है। छोड़ दी। सब कुछ वही करती है, लेटरिन भी साफ करती है, बाथरूम भी करवाती है, नहवाती भी है, धुआती भी है, मालिश भी करती है, सब कुछ वही करती है।
अभी ये बोलते नहीं है जी।
नहीं।
अच्छा, फिर गुड़गांव आपने इलाज करवाया इनका, फिर आपने कहाँ इलाज करवाया?
उसके बाद में वहाँ पचास हज़ार रुपये पर डे के लग रहे थे, तो पैसे थे नहीं इतने।
हम्म। आप क्या करते हो?
मैं तो प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ।
इनके मम्मी पापा और इनके परिवार ने इनका साथ छोड़ दिया।
हाँ।
उनकी मम्मी की पंचला नहीं खरी
पापा के पास भी पैसे नहीं है।
हम्म।
अब वो मत एस एम एस में लाया फिर वहाँ से, दो महीने वहाँ रखा।
हम्म। हम्म।
दो महीने रखने के बाद में इंफेक्शन टूटा इसका छाती में, जो फेफड़ों में जो ब्लड जमा हुआ था वो।
जी।
उसके बाद में डॉक्टरों ने छुट्टी दे दी, अब लेके जाते हैं, बोले एक महीने की दवाई लिख देते हैं।
अच्छा।
हाँ, दो तीन प्राइवेटों में बात करी तो बोले कार्ड और से इलाज नहीं होगा, बोले पैसे से होगा।
हम्म। कितने पैसे की डिमांड करते हैं वो लोग?
छः सात लाख रुपए लगेंगे साहब। विद्याधर नगर में एक वो है न्यूरो केयर का हॉस्पिटल है, उससे मैं बात करके आया था, बोले पैसे ले आओ और उसको ले आओ, बोले हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, और ये हड्डी जो अंदर है ये मतलब वापस डलेगी?
हाँ, ये वापस चलेगी।
पंद्रह मनाओगा बोले।
क्या कहा उन्होंने?
तो बोले ये हड्डी या तो बना के डाल देंगे, अगर ये सही है तो ये डाल देंगे।
अच्छा, इस हड्डी को पेट में क्यों डाला गया?
एक खराब नहीं हो इसको आ, आ, हाँ निकाल के हाँ हाँ
मतलब ये ये यहाँ से ये हड्डी इनकी निकाली गई और ये इसको काट पेट में लगा दिया गया कि भाई ये बाहर हो जाए, बाहर रहेगी तो खराब हो जाएगी।
हाँ
और क्या कहा उन्होंने कि भाई पैसे हो तब आ जाना।
हाँ। और ये इसलिए निकाली है तो कि भूख वूख का है पता नहीं लगे, इसकी दिमाग की नस है ब्लॉक है चारों।
पता चलता नहीं
ब्लॉक है।
हाँ, पहले वो चालू होंगी फिर ये होगा।
बोल भी नहीं पाता अभी।
तो क्या लगता है अगर मतलब पैसे की व्यवस्था हो जाए तो इस भाई का इलाज हो सकता है?
हो सकता है।
हो सकता है।
हाँ हाँ, हम तो कहाँ से कराए तो तीन बच्चे, तीनों ने कॉलेज छोड़ दी फीस की वजह से।
आप कराने में सक्षम नहीं हो फीस की वजह से। क्या करते हैं आप?
अब वो मजदूरी करते हैं।
लड़को है ना वो गोदी लेके
मजदूरी
हाँ हाँ।
तो इन्हें बाण उठातो तो इन्हें बाण उठातो।
आप रो मत, हिम्मत रखो, हिम्मत रखो। देखो जाहिर सी बात है, जिस प्रकार से कह रहे हैं तीन इनके बच्चे थे और कोई इनका रिलेशन भी नहीं था। इनके जो बच्चे थे तीन, उनके बुआ जी का ये भाई है। और जो वो छोटी गुड़िया गुड़िया एक बार बाहर आना, जो छोटी बहन है, जिस प्रकार से कह रहे हैं कि इनका पूरा का पूरा काम वो करती है, इनको नहलाना दहलाना, कुछ भी पिलाना, सब चीजें हैं। खुशियां थी इस भाई के जीवन में भी, लेकिन आज दुखों का पहाड़ टूटा तो इस कदर टूटा कि हम कह नहीं सकते। आज पूरा परिवार सिर्फ और सिर्फ इनको देखकर दुखी मनाता है। आखिर करे तो भी क्या करे, किन के पास जाए। इनके जो तीन परिवार के सदस्य थे, ये वो मेरी बहन है। मैं आपको ये बात बताऊं कि जिनके कारण इन्होंने जिस प्रकार से बताया, 15 महीने से ये बहन, इन्होंने कॉलेज भी छोड़ दी है और अपने भाई के लिए दिन रात ये मतलब इनकी सेवा में लगी रहती है। अभी जब मैं आया था तो ये इनको नहला रही थी, इनको नहलाती है और देखो ऐसी सिचुएशन में हो जाते हैं। इनकी धर्मपत्नी ने इनको छोड़ दिया, इनके माँ बाप ने इनको छोड़ दिया और अपने ननियाल रह रहा है। ननियाल में इनकी मामा जी की लड़की है जो ये गुड़िया है, इन्होंने इनकी सेवा के लिए अपना स्टडी छोड़ दिया कि मेरे भाई की सेवा मैं करूँगी। क्या नाम है बेटा आपका?
पायल।
पायल, आप कौन सी क्लास में पढ़ रहे थे?
ट्वेल्थ कर ली।
क्यों छोड़ी आपने आगे की पढ़ाई?
भाई की बेकार करने के लिए।
आपको उम्मीद है भाई सही हो जाएगा?
हाँ।
लगता है?
लगता है।
अब ये काफ़ी लोग वीडियो देख रहे हैं, इनसे क्या उम्मीद गुजारिश करेंगे?
कि मेरे भाई की वो करे, मदद करे।
मदद करें। अ, क्या प्रोसीजर होता है पूरे दिन में, क्या क्या सेवा करते हो आप?
हर डेढ़ घंटे से खिलाना पिलाना, नहाना, सेक्शन करना। और हाँ।
पूरा काम आप ही करते हो? आपके भाई हैं, उन्होंने भी पढ़ाई छोड़ दी?
हाँ।
क्यों छोड़ी?
वो इन्हीं के लिए।
आप सेविंग भी करते हो उनकी?
हाँ।
और ब- आपके भाई ने पढ़ाई इसीलिए छोड़ दी कि भाई सही हो?
हाँ।
इनके परिवारजन उन्होंने क्या साथ छोड़ दिया, क्या मामला?
वो इनकी बेकार नहीं करते, कुछ एक महीने छोड़ा था तो इनकी ज़्यादा हो गए।
और इनकी धर्मपत्नी?
वो छोड़ के चली गई।
चले गए।
हाँ।
अभी क्या लगता है, अगर लोग सहायता कर दे तो क्या ये भाई वापस अपनी सही व्यवस्था में आ सकता?
हाँ, हो सकता है।
हो सकता है। बातचीत करेंगे। क्या नाम है जी थारा?
संतरा जी।
आ, क्या मामला थोड़ा बताओ।
बस थोड़ो सो भाणजे के हाँ भाणजो की भाई ठीक हो जाए, कोई सहायता मिल जाए तो।
क्या साल से सेवा कर रहे हैं?
एक ही पंद्रह महीना से।
अच्छा भाई, आपका घर वाला मतलब आकी सहायता को सेवा कौन करी जी कारण से?
वह भी कोने गरीब आदमी बाऊ भी सहायता कोनी हुआ, बेगार कोनी हुआ।
हम्म।
मेरा टाबर ही तीनों इन गोदी ले जाए, गोदी बैठा दी, सुआ दी, जरा तीनों स्कूल छोड़ रखी है।
हम्म।
ठीक है, और अभी यहाँ देखा कि यो ठीक हो जाए। हाँ।
आपका परिवार वाला भी मुंह मोड़ दिया क्या?
हाँ, बाऊ कोनी बेगार भी कोनी हुआ है और बागन रुपये भी कोनी हुआ, भी गरीब आदमी है, भी कर्जे तले दबगा, बाऊ कोनी हुआ बेगार।
और आपकी धर्मपत्नी?
मैं भी बा छोड़ के चली गई।
आपकी पत्नी भी छोड़ के चली गई?
हाँ, पंद्रह महीना होगा बोलिया, पंद्रह मुंड महीना होगा न तो मुंडो खानो खायो, न बोल सके न कोई।
अच्छा अच्छा।
हाँ, यह कंडीशन है।
तो अभी क्या लगा भाई, काफी लोग वीडियो वीडियो देख रहे हैं, बस क्या गुजारिश करोगा थे?
भाई यह है कि भाई सगला हमारी मदद मदद करो तो यो भाणजो खड़े हो जा, बस भगवान की दया हो।
डॉक्टर ने क्या कहा?
कि डॉक्टर ने बोला कि प्राइवेट में इलाज हो जाए को, प्राइवेट में लियाओ, मदद है पीसे की तो लियाओ, पीसा मार नाथ कौन जद मैं कौन ले जाऊँ। यो चार महीना को की मम्मी खत्म होगी और अब है कि भैया एक्सीडेंट हो अब कोई करनी हाथ को नहीं माँ होती तो आज इन पालती।
बिल्कुल।
हाँ अब यहाँ नया मानो कि मारो ही बेटा दो बेटा इस टाइम मानो तीसरो बेटो है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जब आज की इतनी सेवा करा।
ये तो यही खांगा भाई करो मदद थी थारो भलो वो राम करे तो इन बैठो कर दे दो एक बार बोल लिया जा पग ले ले तो भी हमारा संतोष हो गया।
जी जी अब लेकिन इनकी धर्मपत्नी और इनके परिवार वालों ने तो छोड़ दिया, लेकिन आज मुझे आप लोगों से एक उम्मीद है कि आप लोग इस परिवार का सहारा बनेंगे और सहारा बनकर इसकी ऐसी सहायता करेंगे कि ये, ये दोबारा इस अ, मैं बात करूँ तो इस जग को, इस लोक को देख सके। और जिस प्रकार से कहा गया कि अगर इसका इलाज हो जाए और थोड़े पैसे की व्यवस्था हो जाए तो वो हड्डी वापस यहाँ डल जाएगी और पूरा शरीर का मूवमेंट वापस सही हो जाएगा और ये भाई वापस अपनी स्थिति में आ जाएगा और यहाँ हंसी खुशी से रहने लग जाएगा। आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है, दो रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये आप बहुत सी अलग अलग पार्टियों में खर्च कर देते हैं। अगर आप थोड़ा थोड़ा कर कर अगर इस भाई की सहायता कर देंगे तो इस भाई की सहायता हो जाएगी, इसका भला हो जाएगा और आपका दस रुपये पाँच रुपये में कुछ बिगड़ने वाला भी नहीं है, क्योंकि आप बहुत सी पार्टियों में ऐसे पैसे उड़ा देते हैं। मेरा आपसे निवेदन रहेगा इस भाई कर दें कि ये भाई वापस अपने जीवन को देख सके, क्योंकि पैसों के अभाव में इस भाई का जो मैं बात करूँ इलाज नहीं हो पा रहा है। और आज सब लोगों ने मुंह मोड़ लिया, परिवार ने, घर ने, और अपने ननिहाल अपनी नानी के पास ही है। 15 महीने से बोलने की स्थिति में भी नहीं है। पूरा परिवार आज चिंता में है।